नवरात्री के शिरुआत होने के बाद से ही लगातार इंतिजार बढ़ती चली जा रही थे लेकिन इस बीच ये बड़ी खबर सामने आ रही है BJP ने जैसे ही दूसरी लिस्ट का एलान किया महज आदे घंटे के भीतर भीतर ही कॉंग्रस ने पहली लिस्ट का एलान कर दिया एकुल 35 नाम सामने आ चुके हैं जिन्हें चुनावी मैदान में उतरा गया है जिताओं उमिद्वार का दावा लगातार 33 उमिद्वारों के नामों का एलान हो चुका है कॉंग्रेस ने एक बोड़ी घोशना कर दिया लगातार जिताओं और टिकाओं उमिद्वारों को डूनने के लिए कवायते भी की जा रही है कोई दोर की बैचके कॉंग्रेस की ओर से की गई 200 सीटों में से 33 उमिद्वारों के नामों का एलान इस वक्त कॉंग्रेस की ओर से कर दिया गया है सेयोगी सौरब भी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए सौरब कुल 33 नाम जिताओं है क्या ये सब ही जिसकी बनिश्पद बीजेपी ने जो है वो करीब 124 नाओं पर महुर लगा दी लेकिन जो नाम पहले से चल रहे थे इनके नाम पहले से जो है वो चल रहे थे यानि कॉंग्रेस ने भी बदलाओ जो है वो नहीं किया है अब कुछ इंट्रेस्टिंग बाते जो है वो देखने को मिलेगी मालवी नगर से फिर वही मुकाबला जो 2018 में देखने को मिला था काली चरन सराव के सामने अर्चना शर्मा रहने वाली है अमित चाचान जो वर्तमान विदायक है उनके सामने अभिशेक मटोरिया जो है वो कॉंग्रेस से मेदान में उतर चुके है कोलाज से मंत्री जो है बावर सिंग बाटी वो मेदान में है यानि बदलाओ जो है वो जादा नहीं किया गया है टोक से सचिन पाइलेट है, सरदार पूरा से अशोग गेलोद है, कोई भी जादा बदलाओ इस लिस्ट में देखनेों को नहीं मिल रहा है, बड़े नामों की बात करें, नादवारा से सीपी जोशी है, जो विजान सबाद जेक्श है, उनको जो है वो मेधान में फिर से उतार दिया गया है, यानि कोई बड़ी बदलाओ जो है वो इस लिश्ट में नहीं है, यानि कॉंग्रेस जो है वो फूख फूख कर कदम जो है वो इस लियाद से रख रही है, कि जो विरोध बीजेपी में देखने को मिल रहा था, वो विरोध जो है वो शायद इसी विरोध की व करेंगे सामने हैं बिल्कुल ऐसा लग रहा दा लेकिन जो पहली लिस्ट है उससे तो यह लग रहा जो वर्तमान विदायक है उन पर ही पार्टी ने भरोसा जता है ज्यादा किसी का बदलाओ जो है वो नहीं किया है क्रिशना पुनिया साधुलपूर से जो है वो लड़ेंगी दानिश अबरार, मुकेश भाकर, चैतन सिंग डूडी यानि किसी प्रकार का बदलाओ जो है वो कॉंग्रेस ने अपनी लिस्ट में नहीं किया है यह बहुत बड़ी बात है कि जो विरोध की बात की जा रही थी कि कॉंग्रेस की लिस्ट आने के बाद कुछ विरोध हो सकता है उस विरोध को संबद ठामने की कोशी जो है वो कॉंग्रेस इसलिया अच्छे किये कि जैसे जैसे चुनाओ नजदिक आएंगे ऐसे जो है वो लिस्ट की घोष्टा जो है वो की जाएगी बायुतू से अरिश चोधरी का नाम जो है वो पहले भी वो विदायक रह चुके ह साथी क्याना वलब नगर से जो है वो पृति गजन सिंग जो है वो मैदान में उत्री हुई है तो तमाम महेंदर ची सिंग बालविया जो लगातार बागी दोरा से जो है वो चुनाओ लड़ते आए हैं कुशलकर से रमिला खडिया जो निर्देली जीती थी पिछली बार उ यानि किसी प्रकार का बदलाव कॉंग्रेस ने कम से कम नहीं किया है हิंडौली से अशुक चांद्ना का नाम जो है हूए वो है लेगानह से विजय पल मिर्दा जो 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 हृत contributor के भाई है उनको जो हो मैदान में उतार दिया गया है दीविया मजरिना जो सिया मैदान में किसी प्रकार का बदलाओ इस लिस्ट में नहीं देखने को मिल रहा है। वहाँ ध्यान से क्यूकि जिस प्रकार से लिस्ट आने से पहले ही तमाम प्रत्याशी है उनको संकेत ऑकुरेज़ द्वारा दे दिये गए थे आला कमान जिवारा संकेत दे दिये गए थे क्या है तक आप तैयारी करें ले vita लेकिन अब लिस्ट जारी किये लेकिन वह बहुत च यानि सो से ज्यादा सीटों पर अपने उमीदवार उतार दिये तो अब देखना होगा कि वीजेपी में किस प्रकार का विरोध होता है और चुकि यहां पर भी कॉंग्रेस में भी ऐसा उमीद थी कि बड़ी लिस्ट जो है वो आईगी क्योंकि सो से ज्यादा नामों पर मंत्री जो वर्तमार में वंत्री है उनके नाम इसमें है लेकिन शांती धारिवाल का नाम नहीं है लवली हमार साथ लगातार मोजुद है लवली शांती धारिवाल का नाम इस लिस्ट में नहीं होना किस प्रकार के संकेत दे रहा है आद देखे बिलकुल आला कमान को जो यह रोकना ही यही कहा जाएगा टिकेट कटना अभी हम नहीं कह सकते क्यूंकि शांतिधारिवाल अपने बेटे के लिए मांग रहे थे टिकेट और इस तरह की खबरे आई थी के पुत्र पुत्रियों को टिकेट नहीं दिया जाए बजाए उन्हीं दावेदारों को मैदान में उत बताई जा रही है पाइलेट भी विरूद नहीं कर रहे हैं अशोग गेलोद भी विरूद नहीं कर रहे हैं लेकिन इस पहली लिष्ट के अंदर अधिकर नामों पर चर्चा और सिर्फ 3033 नामों पर ऐलान किया गया है यह बड़ा इंडिकेशन है कि कॉंग्रेस को लिस्ट जारी करने में कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है